शहीदों की चिताओं पर लगेंगे हर बरस मेले वतन पर मरने वालों का यही निशा होगा आजादी के मतवालों की याद में लिखी इन पंक्तियों को जानते तो सभी हैं लेकिन इसे हिर्दैतल से महसूस करने वाले मुख्य मंतरीयों की आदितनात ने इसे भी आगे बढ़ कर पहल की है देश के स्वाधीन तांदोलन को निर्णायक दिशा देने वाले चौरी चौरा कांट के शहीदों को उचित सम्मान मिले इसके लिए मुख्य मंतरी ने इस एतिहासिक घटना के शताबदी बर्स में वर्ष परियंत कारिक्रम करने का निर्देश दिया मुख्य मंतरी योगी आधितनात की मन्शा है कि चौरी चौरा कांट के शहीदों की याद में बने समारक को इंडिया गेर जलिया वाला बाग और अंडमान के सेलिलर जेल जैसी ख्याती मिले जिसको लेकर चौरी चौरा शहीद समारक का 2.17 करोड रुपे की लागत से मुख्य मंतरी योगी आधितनात ने 4 फरवरी 1922 को हुई एतिहासिक चौरी चौरा कांड की शताबदी वर्स को यादगार बनाने में जुटे हैं जन्वरी के प्रथम सफता में गोरकपूर प्रवास के दौरान उन्होंने अधिकारियों को इसकी रूप रेखा बनाने का न परियंत होने वाले कारिक्रमों की तैयारी और जिमेदारी से जोड़ा मुख्य मंतरी के निर्देश के मुताबिक 4 फरवरी 2021 से 4 फरवरी 2022 तक प्रति दिन ऐसे कारिक्रम होंगे जो स्वाधिनता आंदोलन में निर्नायक भूमी का निभाने वाले चौरिश और अकांड की य हात्मा गांधी के असहयोग आंदोलन के समर्थन में चौरी चौरा के लोग भी पुर्जोड तरीके से जुटे थे अंग्रेजी सरकार के खिलाफ जुलूस निकाल रहे आंदोलन कारियों के कुछनेताओं को चौरी चौरा में पुलिस ने 2 फरवरी 1922 को हिरासत में ले लिय में 4 फरवरी 1922 को करीम 3,000 लोग चौरी चौरा थाने के सामने प्रदर्शन करने लगे जिस पर पुलिस ने आंदोलन कारियों पर फाइरिंग कर दी इसमें 3 आंदोलन कारी शहीद हो गए लेकिन आजादी के मतवालों का होसला नहीं तूटा उधर गोलिया खत्म हुई तो पुलिस वाले थाने में अंदर छिप गए साथियों की मौत से गुस्ताय लोगों ने आक्रोश में थाना फोग दिया घटना में 19 पुलिस कर्मियों की मौत हो गई चौरी चौरा कांड के चलते महात्मा गांधी ने 12 फरवरी 1922 को अपना आसहयोग आंदोलन वापस ले लिय में 228 आंदोलन कारियों पर अंग्रेजी हुकूमत ने मुकदमा चलाया गोरपूर सत्र नयायले से 172 को फांसी की सजा सुनाई गई इस फैसले के विरोध में इलहाबाद हाई कोर्ट में पंडित मदर मुहनमालवे ने पैरवी की जिसके बाद अंतता 19 को फांसी 16 को काला प जजर अली, संपत रगुवीर, रामलगन, रामरूप, रुदाली, सहदेव, शामसुंदर, सीता राम और संपत पुत्र मोहन को फांसी की सजा दी गई इस खटना के बाद क्रांतिकारियों ने अपना आंदोलन और तेजकर बिटिश हुकूमत का राज करने का चौरा कांड को यादगार बनाने के लिए जिला प्रशासन अपनी तयारियों में जुड़ गया है और शही दस्थल को एतिहासिक रूप देने में लगा हुआ है इस संबंध में गोरकपूर नियूज से बात करते हुए SDM 44 पवन कुमार और जिला अधिकारी के विजैंदर पांडियन ने कहा मुकमंतरी जी के निर्देश के करम में इलादिकारी महोदय के मार्ग दरसन में 4 फ्रोरी 1922 को जैसे ही चोरी-चोरा कांड के सतावदिवर सपूर हो रहा है एक भाब कारकरम आवजित किया जा रहा है साहीदों को सरदांजरी देने के करम में और एक आवजित किया जाएगा जिसमें लोकल कलाकारों को प्रमोट करने का हम लोगों ने एक प्लान तयार किया है बाकि इलादिकारी महोदय का समय से पर जो निर्देश प्राप्त होता रहेगा हम लोग उसको आवजित कराते रहेंगे साथी साथ तो मुख मार्ग से सही दसमारक तक पहुचने में जो रास्ता है वो काफी संकरा है इसके लिए हम लोगों ने एक प्लान तयार किया है जो भूपा बाजार से होके जाता है वो उस पे सड़क के दुनों तरफ पतिकरमल कर लिया गया है वो सड़क पचास पिट चोड़ी है जिसको हम सही करने के लिए प्रयासरत हैं और बहुत जल्दी हो भी सही हो जायागा ऐसे कारकरम से लोगों के अंदर अपने सहीदों जो भारत के आजादी के लिए अपने प्राण दे दिये उनके प्रतिलों में एक नहीं विचार बेक उत्पन होंगे और लोगों के यूथ हाईकान बनेंगे इसलिए ये कारकरम हाधित किया जाए देखे उननी सो बाइस चार फर्वर्वी में यहां तो एक करांटी हुआ है गोरकपुर में चोरी-चोरा कांड के नाम से वो माना जाता है उसी के बाद वह का जो अंदोलन है उस समय के आजादी का अंदोलन उसका दिशाई ही तो मुड़ गया है उसी के बाद फिर नान वैलेंस मूमेंट यानि आहिंसा के रूप में तमाम योजना चल पड़ी है उसके बाद फिर हम लोग आज़ादी मिला है गोरकपुर में उसको सो साल पूरा हो जा रही है उसी गटना का उसी क्या कराते हुए हम लोग एक भविय कारिकरम पूरे साल मनाने के लिए योजिना किये मुक्यमंद्री जी ने देश दिये हर सब्सक्राइब इसका हर विवाग मिलके एक अच्छा से एक सदी के रूप से सो साल का जो सदी के वर्ष हम लोग मनाएंगे और उसको तो चार फिरवरी का एक बढ़ा पविय का कारिकरम होगा उसके बाद फिर हर सब्सक्राइब होगा अजा हर सब्सक्राइब होगा कल्चरल एक्टिविटी रहेगा सेमिनार होगा फिर डिवेट कामपर्टिशन होगा इसी टैप का तो पूरे साल कम संचलन करेंगे और सभी का घर होना चाहिए था गौरकपुर में ऐसे स्तल है हम लोग के पास तीन तीन ऐसे जगह है यहां यहां डोरिया कला का कान है पर यह अंदू सिंग जी का भी यहां से फासी चड़ाया गया है ट्रामपरसाद बिस्मिल जी का फासी चड़ाया गया है एकी जनपत में चार-चार वैसे एधियासिक स्तल है और उसका आगे आने वाले पीडी को भी जानकरी देना होगा और हम लोग को भी उसको पूरा जानकरी र रखेंगे ताकि आगे आने वाले पीडी उसे गर हो जाए और आगे आने वाले पीडी एक अच्छा रास्ता पर जाए